हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे इस चैनल पे। और आज जब मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूं तो आज से नवरात्रि पर्व भी स्टार्ट हुआ है, तो आप सभी को नवरात्रा की हार्दिक शुभकामनाएं। और आज मैं बात करने वाला हूं कि क्या आप जब बीएड में एडमिशन लेंगे सेवेंटी फाइव थाउजेंड पर ईयर देके, तो क्या आपको scholarship भी मिल सकता है क्या? तो जी हाँ, बिल्कुल आपको मिल सकता है। जैसे कि आपको पता होगा कि आपके भाई बहन या कोई रिलेटिव बीटेक करे होंगे, एमसीए करे होंगे, बीसीए करे होंगे, बीएससी आईटी करे होंगे या फिर डिफरेंट कोर्स करे होंगे, जैसे कि लॉ का कोर्स करे होंगे, क्लैट वगैरह से। तो जो भी हायर डिग्री का कोर्स है उसमें बहुत ज़्यादा पैसे लगते हैं, तो सरकार की तरफ से कुछ scholarship भी मिलती है। तो आप सभी के मन में ये डाउट था कि क्या बीएड के लिए भी scholarship मिलेगी? तो जी हाँ, बिल्कुल बीएड के लिए भी scholarship मिलेगी। तो, तो क्या आपका college उस पोर्टल पर रजिस्टर्ड है या नहीं रजिस्टर्ड है, इसी को मैं चेक करके बताऊंगा। मैं दो तरह से चेक करके बताऊंगा। पहले तो एक डायरेक्ट वे में आपको चेक करके बताऊंगा और दूसरा मैं scholarship कैसे apply करना है इसका भी एक अलग से वीडियो लेके आऊँगा। तो उसके लिए मैं लॉगिन कर लिया हूँ, यहाँ पे एक लॉगिन आईडी बना लिया हूँ, तो उसके अंदर जाके भी मैं आपको college चेक करके बताऊँगा। तो एक छोटा सा वीडियो होगा और फॉर्म कैसे apply करना है इसके लिए एक अलग से वीडियो जल्द ही हमारे चैनल पे आ जाएगा। तो बस आप लोग इतना भी जान लीजिए कि हाँ, अगर आप बीएड कर रहे हैं तो आप scholarship के लिए apply kr sakte hain, ठीक है। तो सबसे पहले आपको करना क्या है कि आपको गूगल में scholarship लिख के या फिर अप्लाई लिख के या अप्लाई scholarship लिख के, ये सब कोई भी बात लिख के आपको क्या कर लेना, सर्च कर लेना। सर्च करने के बाद जब आपके पास ये वाली वेबसाइट आएगा scholarship dot gov dot in, तो यही वेबसाइट के अंदर आपको क्या होना है, चले जाना है। बहुत सा वेबसाइट आपको इस तरह से दिखेगा, ठीक है। तो आपको जो मेन वेबसाइट है वो सबसे यही वाला वेबसाइट है scholarship dot gov dot in. तो ऊपर दिखे तो ऊपर से चले जाइए, नीचे कहीं पे भी दिखे इस पे भी जाइएगा तो वहीं पे पहुंचिएगा, इस पे भी जाइएगा तो वहीं पे पहुंचिएगा। तो चलिए मैं इसी पे चले जाता हूँ। तो इसको मैंने क्या कर लिया, क्लिक कर लिया। तो यहाँ पे देखिए कि 2020-21 के लिए ऑलरेडी फॉर्म क्या हो रहा है, apply हो रहा है, है ना। 20-21 सेशन में आप लोग अभी एडमिशन लीजिएगा तो 20, 21 और 21 से 22, ये दो साल का बीएड का कोर्स है। तो इसके लिए आप ऑलरेडी एलिजिबल हैं फॉर्म apply करने के लिए। तो सबसे पहले यहाँ पे क्या करना है, तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे सबसे पहले आप आइएगा तो इस तरह से पोर्टल है। तो यहाँ पे आपको college चेक करने के लिए करना क्या है, तो आपको यहाँ पे न्यू RAGISTRATION पे आप क्लिक कर लीजिएगा। जैसे ही न्यू RAGISTRATION पे क्लिक कीजिएगा तो यहाँ पे एक अलग से पेज खुल जाएगा और यहाँ पे बहुत सा आप, आपका ऑप्शन आ जाएगा, new user for registration, log in to apply. तो पहले आप अगर नए यूजर हैं तो इसमें आपको रजिस्टर्ड करना पड़ेगा, फिर आप उससे आगे मैं आपको बताऊंगा कि कैसे करना है। Scheme wise scholarship sanction list, इसको भी मैं अभी चेक करवाता हूँ। सबसे पहले मैं आपको इंस्टीट्यूशन का नाम चेक कर देता हूँ यहाँ पे, ठीक है। तो इंस्टीट्यूशन का नाम, आपके इंस्टीट्यूशन का नाम है या नहीं यहाँ पे, इसको देखने के लिए सबसे पहले आप इसको क्लिक कर लीजिएगा। जब आप इसको क्लिक कीजिएगा तो एक नया सा पेज फिर से ओपन हो जाएगा। इस पेज में आपको क्या करना है, पहले अपने इंस्टीट्यूशन जहां आपका स्टेट है उसका सेलेक्ट करना है। तो सबसे पहले हम लोग बिहार सेलेक्ट कर लेते हैं।
और बिहार में मैं पटना का चेक करने वाला हूँ तो पटना सेलेक्ट कर लेते हैं। तो ये हमारा दोस्तों नीचे स्लाइड करने के बाद पटना आ गया। अब यहाँ कॉलेज किस टाइप का हमारा, तो स्कूल है या कॉलेज है, तो हमारा कॉलेज है, कॉलेज या इंस्टीट्यूशन बोल लीजिए। ये जो है ऑप्शनल है, इसको आपको भरने का ज़रूरत नहीं है। फिर से आपको नीचे आना है। नीचे में आपको दोस्तों एक कैप्चा दिखेगा, तो कैप्चा आपको फिल कर लेना है। तो कैप्चा बहुत ही सावधानी से फिल करना, नहीं तो रेड वाला गोल घुमाने वाला जो दिख रहा है उससे घुमा के बदल लेना अगर आप नहीं पढ़ रहे हैं तो। तो जो स्मॉल कैपिटल है उसको ध्यान देना है, ये गलत होगा, हमसे भी हो सकता है, तो बहुत हड़बड़ाने का ज़रूरत नहीं है, मैं फिर से भर दूंगा इसको, और क्या गलत होगा तो। तो U R U J Z three मैंने यहाँ पे भर दिया। फिर से ऊपर हम लोग को चलना है और ऊपर चलने के बाद गेट इंस्टीट्यूशन लिस्ट पे क्लिक कर देना है। तो अगर कैप्चा सही भरा हुआ रहेगा तो इंस्टीट्यूशन लिस्ट जो है नीचे में आ जाएगा, अगर कैप्चा गलत भरा हुआ रहेगा तो इंस्टीट्यूशन लिस्ट नीचे में नहीं आएगा, ये बात आपको ध्यान रखना है। तो अभी यहाँ पे ये येलो कलर ही है, थोड़ा सा वेट कर लेते हैं, ठीक है। तो वेट करने के बाद ये नीचे में क्या होगा, एक लिस्ट देखिए आ चुका है। तो अब नीचे में लिस्ट जब आ रहा है तो देखिए यहाँ पे पूरा पटना डिस्ट्रिक्ट में बहुत ज़्यादा कॉलेज का नाम आ गया, आईटीआई कॉलेज का, हाई स्कूल वगैरह का भी नाम आ गया। तो थोड़ा सा यहाँ पे हम लोग यहाँ पे लिख देते हैं टीचर, तो क्योंकि हम जो मैक्सिमम स्कूल है उसमें टीचर का शब्द होता ही है, तो हम यहाँ पे टीचर लिख देते हैं और इसको क्या कर देते हैं, सौ कर देते हैं, क्योंकि एक बार में सौ दिखने लगेगा। तो देखिए जो टीचर ट्रेनिंग कॉलेज है वो सबका यहाँ पे क्या आने लगा नाम, ठीक है, नाम यहाँ पे आने लगा। जैसे कि देखिए Mirza Ghalib teacher training college है, ये यहाँ पे जो बच्चा एडमिशन लेगा, मतलब सारे कॉलेज का यहाँ पे नाम क्या है, रजिस्टर्ड है आपके पास। अभी ये जो है इसमें आप यहाँ पे कंफ्यूज नहीं हो जाइएगा, इसको देख के आपको कंफ्यूज होने का ज़रूरत नहीं है, ठीक है। ये क्या होगा, इस बार से लगता है लिस्ट आया, इस बार से एक अपडेट आया है कि अब इंस्टीट्यूट को भी अपना केवाईसी स्टेटस अपडेट करना पड़ेगा। तो ये कॉलेज वाला अपना क्या हुआ, केवाईसी स्टेटस कुछ दिन में अपडेट कर देगा, क्योंकि ये पोर्टल पंद्रह बीस दिन पहले ही खुला है अप्लाई करने के लिए बीस इक्कीस सेशन के लिए, तो इसके लिए आपको कंफ्यूज नहीं होना। इसके बाद मैं बात करूं और बीएड कॉलेज के बारे में, तो देखिए बहुत सारा बीएड कॉलेज का इसमें आ ही जाएगा। देखिए जैसे कि यहाँ पे आ गया बैचलर ऑफ एजुकेशन बीएड, इस कॉलेज का क्या नाम दिख रहा है, तो इस कॉलेज का नाम हमारा दिख रहा है Vidya college of professional studies. ये भी आपके जब फॉर्म फिल कर रहे होंगे तो वही होगा। तो और जैसे कि मैं देखता हूँ यहाँ पे आ रहा है कि Radha Krishna college of education, ठीक है, तो इसमें भी बीएड देखिए टू ईयर आ, आ गया। बीएड टू ईयर के लिए जो यहाँ पे ले रहा होगा वो अप्लाई कर सकता है। डीएलएड भी यहाँ पे चलता होगा तो डीएलएड वाले बच्चे भी अप्लाई कर सकते हैं। जैसे एक और है Shivam college of higher studies, तो ये बख्तियारपुर डिस्ट्रिक्ट, मतलब इसमें भी टू ईयर बीएड का एजुकेशन का होगा। देखिए यहाँ पे तो सीधा सीधा मैं बात करूं कि हाँ, तो बीएड के लिए आप अप्लाई कर सकते हैं। इसके बाद एक और देखिए यहाँ पे इंस्टीट्यूशन का नाम आ रहा है केजीआई स्कूल ऑफ एजुकेशन, ठीक है, इसमें भी बीएड के लिए आप अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। तो जो भी यहाँ पे बीएड का कोर्स चलता है, ठीक है, तो यहाँ पे टू ईयर B.Ed course है, बीएड का कोर्स है जो टू ईयर का, उसके लिए आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं, ये बात आप देखिएगा, ठीक है। और ये कॉलेज अप्रूव नहीं हो रहा है तो इससे बहुत ज़्यादा परेशान होने का आपको ज़रूरत नहीं है, वो लोग अपने आप अप्लाई कर देंगे। तो इस तरह से देखें तो आप अपने डिस्ट्रिक्ट में जो भी बीएड कॉलेज होगा उसको क्या कर सकते हैं, यहाँ पे आप देख सकते हैं। तो यहाँ पे जो भी डिस्ट्रिक्ट से आपका चेक करना है उस तरह से आप डायरेक्टली यहाँ पे चेक कर लीजिए, ऐसा चेक करने का ज़रूरत नहीं है, आप कंफर्म रहिए कि अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। और अप्लाई करने के बाद फिर आपको पेमेंट मिलेगा, ठीक है।
अब यहाँ पे क्या क्राइटेरिया होगा अप्लाई करने का, नहीं होगा अप्लाई करने का, उसका मैं एक अलग से वीडियो लेके आ जाऊँगा, तो उसके लिए आप निश्चिंत रहिए। तो ये हुआ। अब दूसरा मैं इसमें क्या करता हूँ, लॉगिन करके आपको दिखाता हूँ, या फिर एक ये स्कीम वाइज scholarship लिस्ट है, इसमें मैं आपको अभी चेक करवाता हूँ। तो मैं पहले ये यहाँ से पॉज कर लेता हूँ। तो इस पर जब आप क्लिक कीजिएगा तो एक फिर नया से पेज आ जाएगा और इस पेज पे हमको कौन सा चूज करना है, Academic Year. तो इसको मैं पहले देख लेता हूँ, फिर वीडियो बड़ा हो जाएगा। तो ये वाले पे मैं बात कर रहा था, तो देखिए इसको मैं फिल कर चुका हूँ, scheme wise scholarship sanction list, किसको scholarship मिला है नहीं मिला है, तो इस तरह से आप चेक कर सकते हैं। जैसे कि जो उन्नीस बीस का भरा होगा वो यहाँ से डाल के चेक कर सकता है, ठीक है, कि उसका scholarship आया नहीं है, कि आया है कि नहीं आया है, तो ये चेक करने का टैब है। तो फिर यहाँ से कैप्चा वगैरह डाल के आप चेक कर सकते हो। तो इससे आपका ज़्यादा कुछ है नहीं एडवांटेज। अब यहाँ पे मैं आपको क्लिक करता हूँ लॉग इन टू अप्लाई, और इसमें मैं अपने आईडी से लॉग इन करके आपको दिखाता हूँ। चलिए दोस्तों, तो मैं आगे देख लेता हूँ कि जब आप वेबसाइट में लॉगिन कीजिएगा और लॉगिन करने के बाद आप जब college चुनना चाहिएगा तब क्या होगा। तो देखिए, सबसे पहले चॉइस college चुनने के लिए सबसे पहले यहाँ पे इस तरह का एक इंटरफेस खुल जाएगा एक नया से। तो इसके बाद चूज यहाँ पे फिर से आपको स्टेट सेलेक्ट करना होगा। मतलब मैं अभी आपको बता रहा हूँ कि आप बी रेडी रहिए, आपको ये ये डॉक्यूमेंट्स वगैरह क्या क्या लगेगा अप्लाई करने के लिए, इसके लिए मैं अलग से वीडियो ले आऊँगा। तो हमसे जितना होगा मैं उतना आप लोगों का मदद करते ही रहता हूँ, ठीक है, इसमें ऐसा कुछ है नहीं। तो फिर से आपको नीचे आना पड़ेगा और गेट इंस्टीट्यूशन लिस्ट पे क्लिक कर देना होगा। यहाँ पे कैप्चा का कोई इस, ये स्थिति नहीं है, तो यहाँ पे क्या होगा, गेट इंस्टीट्यूशन लिस्ट पे क्लिक आपको कर देना है। तो जब इंस्टीट्यूशन लिस्ट पे क्लिक करिएगा तो नीचे में देखिए इतना college खुल के आ गया। तो फिर से मैं क्या कर देता हूँ, उसको हंड्रेड कर देता हूँ और हंड्रेड करने के बाद मैं यहाँ पे टीचर लिख देता हूँ। अब टीचर मैं क्यों लिख रहा हूँ ये सब आपको पता ही चल गया होगा, मैं पिछले वीडियो में भी बता चुका था कि टीचर मैं क्यों लिख रहा था। ओह सॉरी, वो बाहर वाले इंटरफेस पे क्लिक हो गया इसलिए वो बाहर चला गया। तो इंस्टीट्यूशन लिस्ट एक खुला हुआ है, यहाँ पे टीचर लिख दिया, देखिए टीचर यहाँ पे आ गया। तो फिर से वही सब इंस्टीट्यूशन आपको खुलने लगा। देखिए जैसे कि Mirza Ghalib college, RPS teacher training college, ठीक है, ये तो मान लीजिए हम यहाँ पे आरपीएस टीचर ट्रेनिंग college जो पटना उसको सेलेक्ट कर लेते हैं। तो देखिए RPS teacher training college Patna का एड्रेस वगैरह सब आ गया यहाँ पे और जो भी है वहाँ पे आ गया, ठीक है। तो यहाँ से कौन सा कोर्स कर रहे हैं इसको फिर हमको चुन लेना पड़ेगा यहाँ पे। तो ये सीधा सीधा आपको एक बात पता चल गया होगा कि बीएड के लिए भी हम अप्लाई कर सकते हैं। बीएड के लिए क्या कर सकते हैं, अप्लाई कर सकते हैं। तो कोर्स कितना ईयर का है, प्रेजेंट क्लास, तो प्रेजेंट हम किस ईयर में है, फर्स्ट ईयर में है। तो ये इस तरह से आपको पता चल गया होगा कि हाँ हम बीएड के लिए क्या कर सकते हैं, अप्लाई कर सकते हैं। तो आप ये लोग क्या क्या आपको डॉक्यूमेंट चल लगेगा बीएड में अप्लाई करने के लिए, उसके लिए हमको नेक्स्ट वीडियो लेके आएंगे और उसके बाद फिर हम कैसे अप्लाई करेंगे ये वीडियो हम लेके आएंगे। तो अभी तो आप बस इन द माइंड मेकअप रखिए कि हाँ हम scholarship के लिए अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन हाँ, मैं एक बात आप लोगों को सजेस्ट करना चाहूँगा कि सारे बच्चे इसी पे कॉन्सेंट्रेट नहीं हो जाइएगा कि बिना इसके मतलब हम इसी पे इसी पे भरोसे रख के आप एडमिशन ले लीजिएगा।
अब यहाँ पे बहुत बच्चे का पास हो जाता है, बहुत बच्चे का पास नहीं भी हो पाता है, तो मैं आपको ये सजेस्ट करूँगा कि सिर्फ इसी को देख के आप एडमिशन नहीं ले लीजिएगा, आप अपना पोटेंशियल भी इसमें एक बार आप ज़रूर से देख लीजिएगा, ठीक है। आ गया तब भी ठीक, नहीं आ गया तब भी ठीक, मतलब इस भरोसे आप काम कीजिएगा। तो इस वीडियो में इतना ही दोस्तों। आज हमारे घर के आसपास क्या है, पूजा पाठ की वजह से नॉइज़ बहुत ज़्यादा हो रहा है, तो मैं वीडियो अब देखता हूँ, जैसे ही हमको टाइम मिलेगा तो इसमें और वीडियो मैं आज रिकॉर्ड करूँगा, ठीक है दोस्तों। तो इसी के लिए इतना ही, मैं फिर आपको एक नए अपडेट के साथ मिलता हूँ, तब तक के लिए धन्यवाद। और आप लोगों की दशहरा जो अभी नवरात्रि चल रहा है उसकी हार्दिक शुभकामनाएँ दोस्तों।